हेलो दोस्तों मैं विवेक्सा हूँ आपका दोस्त वागत करता हूँ आपका अपने यूटूब चैनल एक्सेल गुरू कुल में आज की इस वीडियो में हम सेखने वाले हैं कि टैली में फ्री सैंपल के एंट्री कैसे करते हैं मानले orage हमारी नूडल्स के एक कंपनी हैं और हम उसे сил करने के लिए किसी पाटी के पास जाते हैं तो वो पाटी हमसे सैंपल मांगते है वो कहती है कि हमें पहले सैंपल देजिए टेस्ट के लिए उसके बाद ही हम आप से आपके प्रोड़क्ट पर्चेश करेंगे तो उस तरह सेल्स की एंट्री टैली में कैसी होती है इस वीडियो मैं सीखेंगे तो मंने पहले सीफ्री सैंपल एंट्री नाम की एक खेंगे रखी है अब हम सेल्स के एंट्री रिए करने के लिए हमें पहले जाना होगा उसकरला ओचने पाइड करें अगर्जर परने के लिए हम पर्षे करेंगे एफ नाइन सौरी शेल्स का वाउचर उपने के लिए प्रेस करेंगे F8 जो कि पहले से मेरा open है लेकिन आगे बलने सिपहले हमें एक feature को एक्टिवेट करना होगा उसके लिए हम जाएंगे feature option पे फिर जाएंगे inventory features में इसके लिए यहां जनरल ब्लॉप में एक option मिलेगा, second वाला, enable zero valued transaction, इस option को हमें करना होगा, yes, उसके लिए प्रेस करेंगे y, प्रेस करेंगे enter, और control A से इसे as it is save कर लेंगे, अब मैं reference number ले लेता हूँ, 002, party account में ले लेता हूँ, साहो enterprises, और यहां से हमने sales का laser select कर लिया, अब यहां से हम select करेंगे अपने product हका noodles को, quantity मौनले जिमने डाल दी, दो piece, क्योंकि यह product हम free of sample दे रहे हैं, free of cost दे रहे हैं, इसलिए rate की कोई जरूत नहीं है, आगे बढ़ेंगे, और इसे additives save कर लेंगे, अगर हम इस feature को activate नहीं करेंगे, तो हमारा cursor quantity के आगे rate के बाद आगे बढ़ेंगे, तो इस feature को activate करके, हमने इस entry को करनेंगे save, I hope ये वीडियो आपको पसंद आया हो, अगर वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को like करें, comment करें, हमारे YouTube चैनल को subscribe करें, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share करना ना भूलने, तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए जय हैं, जय भारत! करेंगे जय हो, तो में परेंगे बालने, जय हो, एम हो, भारत!